देखो यहां पर हमने पास question क्या है So that the ratio of sum of first and terms of a gp to sum of terms from n plus 1 to 2n terms is 1 by r to the power n ठीक है तो सबसे पहले तो हमारे पास gp क्या होती है gp होते है a, ar, ar square, ar cube इस तरह से और up to nth term क्या होती है इसकी a r to the power n minus 1 ठीक है लेकिन हमें यहां पर किस पर जाना है हमें जाना है यहां से n plus 1 to 2nth term तक तो nth term तो यह होगी तेरह मारे पास n plus 1 में term क्या है गी a r to the power n ठीक है इस तरह से चलती जाएगी और 2n क्या है गी 2nth term आजाएगी इपने पास a r to the power 2n minus 1 ठीक है अब देखो अब हमें क्या बताना है कि इस n terms का sum divided ratio of n terms का sum and n plus 2 से n plus 1 से 2n terms का sum ratio है वो 1 by r to the power n आना चाहिए ठीक है तो सबसे पहले तो हम gp का series कैसे लिखते है sn is equal to n terms का sum first n terms का sum लिखते हैं first term a r to the power n minus 1 upon r minus 1 ऐसे लिखते हैं ठीक है फिर देखो फिर हमार पास in terms का sum क्या आएगा यह मारे पास series कैसे बनेगी next n plus 1 से 2n plus 1 तक देखो इस तरह से होगी r to the power 2 1 plus r a into r to the power n plus sum निकालना है में तो s to n लिख लेता हूं मैं इसको ठीक है या s s1 माल लेता हूं इसको ठीक है तो a r to the power फिर a r n plus 1 plus इस तरह से चलती जाएगी और कहां तक जाएगी a r to the power 2n minus 1 तक ठीक है तो देखो इसमें से हमारे पास क्या आ रहा है a r to the power n को मना रहा है और फिर अंदर क्या जाएगा अंदर आ जाएगा अपने पास 1 plus 1 plus यहां पर क्या जाएगा r plus r square plus यह कहां तक जाएगा अपने पास r to the power n minus 1 तक ठीक है तो इसका सम क्या जाएगा, a into r to the power n, and, देखो, यह हमारे पास n terms है, और first term मारे पास a 1 है, and, common ratio r है, और number of terms n minus 1 upon, यह कितना है, r minus 1, यह हमारे पास s1 क्या है, हमारे पास next n plus 1 से 2nd terms का सम, तो यह आगे, अब हमें क्या given है, कि s and n terms का सम and s1, s1 क्या हमारे पास n plus 1 से 2nd terms का सम, उनका ratio find out करना हमें, ठीक है, तो s and क्या था, s and है पने पास a upon, a into r to the power n minus 1 upon r minus 1, ठीक है, upon, यहाँ पे क्या है, s1 क्या है, a into r to the power n, r to the power n minus 1 upon r minus 1, तो देखो, यहाँ से यह cancel out हो गया, यह cancel out हो गया, और यह cancel out हो गया, तो रहेगा क्या, 1 upon r to the power n, और यही हमें प्रूव करना था कि, यह किसके equal लाना था है, 1 upon r to the power n के, ठीक है, easy है?